सर देखिए, stock market में इमोशन तो होना जायज़ है। अगर कोई मार्केट में आए और इस इमोशन ना हो तो एक मशीन लर्निंग ही कर सकती है। और हम हैं ह्यूमन नेचर, ह्यूमन है तो ये इमोशन का इन्वॉल्वमेंट ज़रूरी भी है। और इसको कंट्रोल करने के लिए एक रास्ता है कि आप पोजीशन से जो ट्रेड कर रहे हैं, जैसे मैं जो भी ट्रेड ले रहे हैं तो उसको इतना लाइट कर लो कि कल को अगर वो नुकसान भी दे रहा है पोजीशन तो उसमें हमें डर ना लगे। तो अगर माइंड से डर निकल गया फिर तो इमोशन ख़त्म हो जाएगा। हमारा इमोशन डर से ही कोरिलेट होता है।
हेलो दोस्तों, मैं Dr. Yogendra Singh Rathore आप लोगों के लाया हूँ इनर wellness tribe का अगला एपिसोड। आज बहुत ही अमेजिंग डुओ हमारे बीच मौजूद हैं। एक है Manoj kumar जी जो कि ट्रेडिंग एक्सपर्ट हैं, Elliott Wave expert हैं, ट्रेनर हैं और बहुत ही शानदार यूट्यूबर हैं। दूसरी हमारे बीच मौजूद हैं anju sahniya जी जो कि माइंडसेट कोच हैं, काउंसलर हैं और ट्रेडर हैं। Welcome to our show Manoj and
Thank
Thank you so much sir,
Anju.
you sir, thank you so much.
thank you so much sir.
ये Elliott Wave expert Manoj ji क्या है?
Sir Elliott wave जो है ये एक टेक्निकल एनालिसिस की रूट है। मतलब अगर कोई भी इंसान टेक्निकल एनालिसिस सीख रहा है या stock market में कुछ भी नई चीज़ जान रहा है, ये ऑलरेडी Elliott Wave में डिफाइंड है। तो Elliott Wave एक सिस्टमेटिक और डिफाइंड कॉन्सेप्ट है जिसको हम यूज करके stock market में इंटर कर सकते हैं।
तो ये क्या मार्केट्स को अच्छे से प्रिडिक्ट कर पाता है? मार्केट अप एंड डाउन कैसे जाएगा?
यस सर, Elliott Wave जो है आ, पूरी तरह से डिफाइंड है और ये बताता है मार्केट में कि क्या होने वाला है। मतलब आई मीन क्या मार्केट में टॉप लगेगा वो और क्या मार्केट में बॉटम लगेगा वो, सब कुछ प्री डिफाइंड होता है Elliott Wave में।
तो ये कितनी एक्यूरेट रहती है Elliott Wave? मतलब जो ये प्रेडिक्शन करती है कितनी बार वो प्रेडिक्शंस राइट रहते हैं?
stock market में वैसे कोई एक्यूरेसी नाम की कोई चीज़ नहीं होती है। अगर दिमाग में लोगों को चलता है कि कितने परसेंट प्रिडिक्शन जो है सही है गलत है, तो मैं बता देना चाहता हूँ कि ये जो मिथ है ना कि stock market में प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, तो Elliott Wave कहती है कि प्रिडिक्ट किया जा सकता है एक लिमिट तक, मतलब 50, 60, 70% तक एक्यूरेसी जो है आप इसमें आइडेंटिफाई कर सकते हैं। Elliott Wave में क्या होने वाला है,
तो मतलब is it like they predict the probability या एग्जैक्ट प्रेडिक्ट करते हैं या प्रोबेबिलिटीज बता पाते हैं? मेरे ख्याल से ऐसा होता होगा।
हाँ मार्केट, हाँ प्रोबेबिलिटी पता कर सकते हैं इससे, एग्जैक्ट नहीं।
हाँ राइट, एग्जैक्ट नहीं पता चलता लेकिन प्रोबेबिलिटी, जैसे इंडिया और बांग्लादेश का मैच चल रहा है और इंडिया की जीतने की प्रोबेबिलिटी 82% है, कोई भी एग्जैक्ट तो नहीं बता सकता है कि इंडिया जीतेगी, मगर 82% प्रोबेबिलिटी का मतलब है कि ज़्यादा चांसेस यही है कि इंडिया जीतने वाली है।
हाँ। Yes, हाँ।
This is how it work.
और जैसे हम आपको एक चीज़ बताना चाहते हैं, जैसे हम क्वार्टर सेकेंड की बात कर रहे हैं तो क्वार्टर सेकेंड में हम लोगों ने इसी साल 83% की एक्यूरेसी हम लोगों ने मेंटेन की है।
हाँ हाँ, ये तो बहुत अच्छी एक्यूरेसी, 83% तो I think anything above sixty is very good.
हाँ, और इसका पूरा रिकॉर्ड है, इसका पूरा रिकॉर्ड है अपने पास, पूरा ट्रेड सेटअप सब कुछ हमारे पास है।
83 तो बहुत बढ़िया है। तो आप अपना यूट्यूब चैनल किस नाम से चलाते हैं?
सर मेरे यूट्यूब चैनल का नाम है chart king Elliott trading academy.
Chart king, तो ये नाम किस तरीके से आया?
हाँ सर, एक बेसिकली ये क्या है कि ये बात है 2011 की, जहाँ पे मैं जॉब करता था। बेसिकली एक कंपनी जहाँ पे मैंने जॉब कर रहा था, तो वहाँ पर एक निफ्टी है इंडेक्स, तो निफ्टी की एक्यूरेसी को मैंने क्या किया था कि वहाँ पर मैंने more than 2000 points gain किए थे उस कंपनी में। निफ्टी की जो मूव होती है वो पॉइंट वाइज काउंट की जाती है, तो वहाँ पर मैं that time 2000 plus accuracy वो पॉइंट्स गेन किए थे। तो वहाँ के जो ब्रांच थे, ब्रांच हेड थे, उन्होंने बोला था कि इस लड़के की चार्ट रीडिंग बहुत अच्छी है, तो इसको ना मैं ना अपनी तरफ से इसको एक नाम देता हूँ कि जब भी इसको कभी बुलाया करूँगा तो चार्ट किंग के नाम से इसको बुलाया करूँगा मैं। तो ये नाम मतलब मुझे भी अच्छा लगा, तो यहाँ से नाम आया सर।
<laughs> लव।
और उस कंपनी का नाम है सर, वो अभी ब्रोकिंग अभी चल रही है, कोटक सिक्योरिटी। तो मैं वहाँ से जॉब करके मतलब जॉब करता था, तो वहाँ ही मिला ये मेरा नाम।
तो वहीं से आपको नाम चार्ट किंग का नाम पड़ गया और वही फिर आपके
हाँ, मैं उसको कंटिन्यू कर लिया अपने प्रोफेशन में।
ये चार्ट्स को अच्छे से रीड कर पाना, प्रेडिक्ट कर पाना, ये भी क्या Elliott Wave से ही जुड़ा है या फिर ये कोई अलग स्किल है?
बिल्कुल सही बात कर रहे हैं आप कि ये जो चार्ट की जो रीडिंग है वो कहीं से भी सीखी जा सकती है, कोई भी थ्रू, कोई भी स्टडी अप्लाई करके, कोई भी कॉन्सेप्ट अप्लाई करके हम लोग सीख सकते हैं। बट Elliott Wave की क्या है ना कि वो एक सिस्टमेटिक कॉन्सेप्ट है, तो आपको ये पता रहेगा ना कि इसके बाद क्या होगा। अगर जहाँ पर हम एक दो तरह के चार्ट रीडिंग होती है कि जहाँ पर हम चार्ट की रीडिंग कर रहे हैं तो हमें ये ये नहीं पता कि इसके बाद क्या होगा, लेकिन अगर हम Elliott Wave से चार्ट रीडिंग कर रहे हैं तो हमें ये पता रहेगा कि इसके बाद ये पैटर्न बनेगा।
तो पैटर्न की बात है तो आप बॉडी से कनेक्ट करके भी Elliott Wave को पढ़ाते हैं, तो वो क्या कंसेप्ट है जरा बताएं।
सर हमारी जो पूरी बॉडी है stock market Elliott Wave में क्या होता है कि पांच मूव होते हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, पाँच मूव होते हैं।
पांच मूव्स हैं, मतलब वेव में पांच मूव हैं।
हाँ, पाँच मूव, फाइव मूव्स होते हैं।
ओके
हाँ, फाइव मूव्स होते हैं। तो और हमारी जो बॉडी भी फोल्ड होती है ना, यहाँ से लेकर पूरे तक, ये फाइव पार्ट में ही फोल्ड होती है।
अच्छा,
हाँ, फाइव पार्ट में ही फोल्ड होती है। और ये जो हैंड है ये थ्री पार्ट्स में ही फोल्ड हो सकता है। तो stock market में एग्जैक्टली ऐसे मूव चलते हैं, फाइव मूव के बाद थ्री मूव्स ही आएंगे, ये फिक्स है। तो जैसे कि ये नेचर है, तो नेचर में फाइव एलिमेंट्स हैं, तो उसी से जितने जैसे जैसे ये काम करते हैं, जैसे कि अगर हम बात करें कि पानी नीचे है, कितने परसेंट कहाँ कितने फुट पानी मिलेगा, तो 82% नीचे ही पानी मिलेगा। और हमें ये भी कहा कि हमें हमारी ये थर्ड फिंगर क्यों लंबी है, इसके पीछे रीज़न क्या है, ये इसलिए लंबी होती है क्योंकि ये ना एयर का इंडिकेशन देती है, ये फिंगर जो है ये एयर का इंडिकेशन देती है, तो हवा जो है वो सबसे कहीं भी जा सकता है। तो इसी तरह से Elliott Wave में जब कहा गया कि वेव थर्ड सबसे लंबी होती है, तो कोई भी प्राइस होती है तो अगर वेव थर्ड में प्राइस है तो कहाँ तक जाएगी ये कोई चेस नहीं कर सकता।
तो इस तरीके से बॉडी से आप
इस तरह से बॉडी से, नेचर से हम लोग Elliott Wave को कोरिलेट करके पढ़ाते हैं, क्योंकि मार्केट में भी नेचर ही इन्वॉल्व है। जब मतलब जैसा जैसा नेचर में होता है एग्जैक्टली stock market में वैसा होता है।
कुछ और अगर एग्जांपल जैसे जैसे
जैसे कि ये फर्स्ट फिगर अगर हम अगर हम इसको कंसिडर करते हैं या हम इसको कंसिडर करते हैं तो थर्ड हमेशा इसी पर आएगा। तो अगर हमारी वेव जैसे जो पहला जो मार्केट स्टार्ट होता है, तो जब मार्केट स्टार्ट होगा तो जितना ये मूव रहेगा, लास्ट वाला मूव एग्जैक्टली इतना ही रहेगा। मतलब ये अगर इसकी लेंथ और इसकी लेंथ दोनों की लेंथ इक्वल है। और हम बात करते हैं कि ये सेकेंड फिंगर अगर अगर हम इसको सेकेंड फिंगर कंसीडर करते हैं तो ये मेरा फोर्थ फिंगर होगा।
तो
अगर हम इसको फर्स्ट करते हैं तो सेकेंड ये हो गया, फोर्थ ये हो गया। अगर हम इसको कंसिडर करते हैं तो ये हमारा फोर्थ हो गया और ये हमारा सेकंड हो गया। आप देखोगे कि ये जो फिंगर है और ये जो फिंगर है, इन दोनों की लेंथ क्या है, एग्जैक्ट है। मतलब अगर मार्केट में फॉल आएगा तो अपने प्रीवियस के बराबर ही आएगा, ना उससे ज़्यादा ना उससे कम। इसको बोलते हैं अल्टरनेशन।
अल्टरनेट।
मतलब हाँ, इस फिंगर ये, ये जो फिंगर है इसकी लेंथ इक्वल है, मतलब फॉल भी आएगा मार्केट में तो एग्जैक्ट आएगा।
तो मतलब एक तरीके से एक लर्निंग का तरीका है कि आप एक बिगिनर सीख रहा है तो बहुत अच्छे से उसको मेमोराइज भी कर सकता है और उसको सीख भी सकता
यस, stock market में वो सिस्टमेटिक तरीके से अगर स्टोरी की तरह कोई चीज़ सीखा जाए या बताया जाए तो कुछ लर्निंग उसकी अच्छी हो जाती है।
है। आपने इलियट पे इतना कुछ आप सिखाते हैं, आपने कहाँ से सीखा है, from where and why Elliott wave?
Elliott wave मैंने जैसे कि पहले क्या होता था कि आज से तकरीबन दस बारह साल की बात है, मतलब पहले ऑफलाइन सेमिनार हुआ करते थे, तो वहाँ पर मैं एक सेमिनार अटेंड करने गया था, तो वहाँ पर एक सर आए थे, तो वो बता रहे थे कि मार्केट में जो है सब कुछ मतलब Elliott Wave के थ्रू चलता है, जबकि वो नाम मैंने फर्स्ट टाइम सुना था। तो बता रहे थे, वो चार्ट पे दिखा रहे थे कि देखो ये वेव ऐसी गई, उसके बाद ये ऐसा है हुआ, फिर देखो ये ऐसे हुआ, फिर ऐसा हुआ, इसके बाद क्या होगा। जब उन्होंने बताया कि क्या होगा, और जब मैं आया घर, और घर आके कुछ दिन बाद में जब मार्केट को मैं देखा कि क्या हो, जब वो जो, जो सर ने जैसा बताया था वैसा हुआ या नहीं हुआ, तो आके देखता हूँ कि वैसे एग्जैक्टली वैसा हुआ है जैसा उन्होंने प्रेडिक्ट किया हुआ था। मेरे मन में ये क्यूरियोसिटी जगी, मुझे ये जानना है कि ऐसा पहले कोई बंदा कैसे बता सकता है कि stock market ऐसा होने वाला है।
तो ये कितना समय पहले ये इन्वेंट की गई थी, ये ये Elliott Wave जो भी व्यक्ति रहे होंगे, आई थिंक किसी के नाम पे ये वेव रखी गई होगी। कितना समय पहले इन्होंने इन्वेंट किया है?
सर ये तो सौ साल पुरानी पुरानी बात है, मतलब एटीन सेवेंटी की बात है। आर एन इलियट जो हैं इन्होंने
तो वो जो उस टाइम की थ्योरी है वो आज भी वर्क कर रही है।
आज और वो तो बता चुके हैं कि आपके जन्म जन्म तक ही काम करेगी।
अच्छा। <laughs>
सर ये देखिए कि आ, कभी भी मतलब उन्होंने आज से सौ साल पुरानी थ्योरी आज चल रही है और आने वाले सौ साल भी ये थ्योरी चलती रहेगी।
सो, एक चीज़ और फैक्टर आती है कि लोगों के इमोशंस जो होते हैं वो बहुत जुड़े होते हैं जब वो ट्रेडिंग करते हैं, तो लोग अपने इमोशंस को कैसे मैनेज करके चलें, how to manage emotions while trading?
Sir देखिए, stock market में इमोशन तो होना जायज़ है। अगर कोई मार्केट में आए और इस इमोशन ना हो तो एक मशीन लर्निंग ही कर सकती है। और हम हैं ह्यूमन नेचर, ह्यूमन है तो ये इमोशन का इन्वॉल्वमेंट ज़रूरी भी है।
और इसको कंट्रोल करने के लिए एक रास्ता है कि आप पोजीशन से जो ट्रेड कर रहे हैं, जैसे मैं जो भी ट्रेड ले रहे हैं तो उसको इतना लाइट कर लो कि कल को अगर वो नुकसान भी दे रहा है पोजीशन तो उसमें हमें डर ना लगे। तो अगर माइंड से डर निकल गया फिर तो इमोशन ख़त्म हो जाएगा। हमारा इमोशन डर से ही कोरिलेट होता है।
सो अंजू जी, आप माइंडसेट पे भी बात करती हैं, तो आपके अकॉर्डिंग ज़्यादातर कौन से इमोशन आप देखती हैं कि डर, ग्रीड, ये सब मेरे ख्याल से काफ़ी आते होंगे?
जी सर। डर और ग्रीड दोनों ये मेन रहते हैं। ग्रीड का ये है कि जैसे कि कोई हम ट्रेड लेते हैं या फिर पता नहीं क्या होता है, ट्रेड लेने के बाद अपना ऑटोमेटिकली ट्रेडर्स का माइंड काम करना बंद कर देता है जैसे ही वो प्रॉफिट में आता है।
हाँ।
जबकि वो स्टडी उसने अपने टेक्निकल एनालिसिस के बेस पे की है, उसको पता रहता है, डिफाइन टारगेट पहले ही होता है, लेकिन जैसे ही प्रॉफिट होता है डर लगने लगता है कहीं मार्केट रिवर्स ना हो जाए, तो वो उससे एग्जिट कर लेते हैं,
हाँ, तो एक तो लॉस होने का तो डर है ही है, लेकिन कई बार प्रॉफिट में भी डर है कि अभी आ गया तो इसको ले लूँ ज़रा, कहीं लॉस ना हो जाए। और कुछ का ग्रीड बन जाता है कि अभी प्रॉफिट हो गया थोड़ा और और बढ़ेगा,
क्योंकि वो उस वक्त वो रिजिड हो जाते हैं, वो अपने प्रॉफिट को लेके रिजिड होना था, रिजिड प्रॉफिट को लेके नहीं हुए, क्योंकि उन्होंने पहले सोचा हुआ था ये मेरा प्रॉफिट आएगा, मेरी ये यहाँ पे एग्जिट हो जाएगा, लेकिन वो रिजिड होता है अपने लॉस को लेके। लॉस हो रहा है, बैठे हैं बैठे हैं, नहीं उसको एग्जिट कर रहे, उल्टा करता है। जबकि प्रॉफिट के लिए हमें फ्लेक्सिबल होना चाहिए और अपना जो लॉस होता है उसके लिए रिजिड होना चाहिए,
ये घटना हमें मुझे याद याद आती है कि एक हमारे मित्र हैं, खैर उनका नाम नहीं लूँगा यहाँ पर। हुआ क्या था कि वो गोवा गए थे और जब वो ट्रेड बनाए हुए थे तो उसमें क्या होता कि क्या था कि पाँच लाख का प्रॉफिट दिख रहा था। बोले ठीक है मार्केट तो चल रही है, क्या पता कि और आ जाए।
हम्म।
वो छोड़कर दस हार्डली दस मिनट के बाद है सर, वो पाँच लाख का प्रॉफिट अट्ठारह हज़ार के लॉस में कटा है।
अरे बाप।
क्योंकि वहाँ पे वो रिजिड हो गए थे कि मार्केट मार्केट को सोच रहे मेरे हिसाब से चलेगी, नहीं, मार्केट का अपना ट्रेंड होता है, हमें मार्केट के हिसाब से चलना चाहिए।
वो रिजिड हो गए थे। वो दस मिनट की बात है।
सो, आपने ये पॉइंट अच्छा कहा, तो कुछ कीवर्ड्स आते हैं जैसे कि एंट्री, एग्जिट, स्टॉप लॉस के कॉन्सेप्ट हम कई बार सुनते हैं, तो ये एग्जैक्टली क्या है?
इसमें तीन टर्म्स होती हैं, एंट्री, एग्जिट और स्टॉप लॉस। सपोज़ कोई भी पर्टिकुलर स्टॉक है और उसका प्राइस हंड्रेड है, तो हंड्रेड पे हमारा एंट्री हो जाएगा, यानी कि हम उसको ट्रेड में पोजीशन ले लेंगे। और एसएल जो साथ में स्टॉप लॉस भी बोलते हैं इसको, वो हमारा अगर हंड्रेड रुपीज़ का कोई स्टॉक हमने बाई किया है, अगर वो नाइन्टी रुपीज़ पे चला जाता है तो टेन परसेंट का हमारा लॉस, यानी कि वो दस परसेंट हमारा कम होता है, तो हम उसको बेयर करने के लिए रेडी रहेंगे। ये हमारा एसएल हो गया। साथ पे वही जो मैंने हंड्रेड रुपीज़ का स्टॉक बाई किया है, अगर वो टू फिफ्टी चला जाता है तो दैट इज़ our profit. लेकिन होता क्या है, जब भी हम कोई ट्रेड लेते हैं सिर्फ अपना ध्यान रखते हैं टारगेट और एंट्री पॉइंट, एसएल पे नहीं जा पाते। अगर हम अपने एसएल पे पहले से ही वर्क कर लें कि अगर मेरा हंड्रेड रुपीज़ पे बाई किया हुआ स्टॉक अगर नाइन्टी पर आता है तो वो जो टेन पॉइंट का जो लॉस है मैं उसको बेयर कर लूँगा, तो वहाँ पर उसके इमोशंस ब्रेक नहीं होंगे, सिर्फ एक मनी का लॉस होगा वो टेन पॉइंट्स का सिर्फ।
राइट, वो एक सेट पॉइंट पहले से एक लोअर सेट पॉइंट आपको तैयार
हाँ जी,
राइट
रखना है कि इतने तक मेरे को एक्सेप्टेंस है लॉस की, and if it goes below that I don't have to keep
right.
yes
waiting, I just have to accept कि I have lost it and I have to go away.
Ji sir.
I think इससे और ज़्यादा लॉजिकल अप्रोच में आप आगे बढ़ सकते हैं इस कॉन्सेप्ट को अगर आप फॉलो करें तो।
सर क्योंकि ट्रेडिंग में ना पेशेंस का होना बहुत ज़रूरी है। ट्रेडिंग को कभी भी लाइट नहीं लेना चाहिए, क्योंकि ये भी एक बिजनेस की तरह है। जितना टाइम आप इसको देंगे, जितने आप लर्निंग इसको देंगे, जितने पेशेंस के साथ रखेंगे, तभी आपकी एक्यूरेसी अच्छी आएगी।
मैं इसको एक एग्जांपल की तरह बताऊंगा कि जैसे हम प्रॉपर्टी खरीदते हैं सर, तो हम क्या सोच के प्रॉपर्टी खरीदते हैं कि इसको 10 साल के लिए होल्ड करेंगे। ऐसा तो नहीं कि हमने बाई किया और आज ही बेच देंगे। माइंडसेट तो हमारा ऑलरेडी है कि मैं इसको होल्ड करूँगा। तो stock market में हम कोई ट्रेड ले रहे हैं ना, तो कम से कम उसको एटलीस्ट उस पर्टिकुलर टारगेट के लिए तो होल्ड करो। और कंपनी अच्छी है तो वो आपको अच्छा रिटर्न दे सकती है, तो हम तभी वेल्थ क्रिएट होता है। आप देखिए ना कि आप कोई भी प्रॉपर्टी लेते हैं तो उसको वेल्थ क्रिएशन के पर्पज से सोचते हैं ना कि आगे भी अगर प्राइस का बढ़ता है बढ़ेगा तो मैं बेचूंगा।
राइट।
लेकिन stock market लोग ऐसा नहीं ऐसा नहीं सोचते हैं, आज बढ़ा आज ही बेच दिया।
क्योंकि लोगों के पास पेशेंस नहीं है।
वोलाटिलिटी जो है मार्केट की, जो वोलाटिलिटी है वो पेशेंस को किल करती है।
कई बार ये जो यही से पॉइंट पे मैं अब आपसे बात करूँ तो ये जो फियर ऑफ फेलियर होता है और रिस्क कम लेना होता है, कई पास मिस्टेक्स की वजह से इंसान या लॉसेस की वजह से रिस्क नहीं ले पाता है, तो उन लोगों के लिए आपका क्या मैसेज है कि किस तरीके से वो डील करें?
सर मैं यही कहना चाहूँगी कि ट्रेडिंग को एक बिजनेस की तरह लें, ज़्यादा से ज़्यादा फोकस पे ध्यान रखें, अपने चार्ट पर और अपनी स्टडी पर खुद ज़्यादा विश्वास करें, किसी टिप्स पे काम ना करें।
भाई टिप्स का क्या कंसेप्ट है? न्यूज़ में कई बार चीज़ें आती हैं, तो इन चार्ट और न्यूज़ का आपस में क्या रिलेशन है? और ये जो टिप्स वगैरह निकलवाने से लोग करते हैं, अभी आम जनता को तो ज़्यादा पता रहता नहीं है, हम तो स्कैम और वो सीरीज़ जो आती है वो सब देखते हैं तो आइडिया लगता है थोड़ा बहुत।
टिप्स का मतलब ये हुआ है सर कि हम आपके ऊपर डिपेंड हैं, क्योंकि आप एक्सपर्ट हो, आप हमें गाइड करोगे, जैसा बोलोगे हम आप वैसा फॉलो करेंगे। इसको टिप्स बोलते हैं। आप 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 गलत होंगे तो मेरा मैं गलत हो जाऊंगा। तो न्यूज जो है और जो चार्ट है ये दोनों अलग हैं, लेकिन लोग क्या करते हैं इसको मर्ज कर देते हैं। अगर कोई ट्रेडर चार्ट को रीड करने अच्छी तरह से रीड करना जान गया, फिर उसको नीड नहीं है न्यूज़ का कि न्यूज़ में क्या होने होगा, न्यूज़ में कैसा क्या होगा। इसकी सर्टेनिटी जो है सर केवल ट्वेंटी परसेंट है, बाकी मैक्सिमम टाइम जो चार्ट है वो एट्टी परसेंट पहले बता सकता है कि क्या होने वाला है।
सर जो भी न्यूज़ क्रिएट होगी चार्ट पहले इंडिकेट कर देता है कि पॉजिटिव न्यूज़ आने वाली है या फिर नेगेटिव।
और जो कई बार जैसे जो परसेप्शन बनता है मार्केट के अंदर, या जैसे आजकल सोशल मीडिया पे परसेप्शंस बनते हैं, मैं रिसेंट केस अगर अदानी का जैसे लूँ तो एकदम से इतना एक मार्केट में परसेप्शन हो गया, न्यूज़ इतनी हो गई, तो इनसे मार्केट तो प्रभावित होता ही है,
इसके पीछे सर क्या होता है कि पहले न्यूज़ जो होती बनाई जाती है और अंदर रखी जाती है, और कहीं ना कहीं जैसा मैंने एनालिसिस किया है तो मैं चार्ट को दे, पहले देख रहा था, जैसे मार्च की बात है, मार्च अप्रैल की बात है, मैं चार्ट को देख रहा था तो प्राइस अपने प्राइस से जिस जो पर्टिकुलर प्राइस होना चाहिए था उस प्राइस ही ओवर वैल्यू हो रही थी प्राइस। जैसे कि मैं बात करूँ कि कोई स्टॉक है और उसका प्राइस की वैल्यू है दस सौ रुपये ही है, बट वो ओवर प्राइस होता जा रहा है दो सौ, तीन सौ, चार सौ, जैसे कोई लॉजिक नहीं है, कोई बेस पॉइंट भी नहीं था। तो जब मैंने चार्ट देखा तो मुझे लग रहा था कि इसमें बहुत ज़्यादा प्राइस जो है जा चुका है, तो अब कभी ना कहीं ना कहीं ना ये स्टॉप करेगा, उसके बाद ये ड्रॉप करेगा। तो हमने अपने स्टूडेंट्स को भी और इनफैक्ट यूट्यूब पर भी आकर मैंने अलर्ट दे दिया था कि अब थोड़ा सा अगर आपके पास अडानी के स्टॉक्स हैं तो उसको कम कर लें, प्रॉफिट बुक करके बाहर हो जाएं या दूर रहें। बाद में पता चला कि हिडनबर्ग ने इनके खिलाफ वो किया है, हिडनबर्ग ने इनके सारी रिपोर्ट्स निकलवाई हैं कि क्या क्या हो रहा है इसमें इनके पीछे, इन्होंने पीछे सी ए से इन्होंने ऑडिटिंग में इन्होंने कुछ चीज़ छुपाई है, तो उनका इम्पैक्ट पड़ा कि स्टॉक क्या हुआ कि स्टॉक सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा क्रैश हो गया।
लेकिन अब तो वापस राइज हो गया है।
अभी रिसेंटली एक बात बता रहा हूँ कि आ, सुप्रीम कोर्ट ने टाइट किया आ, इन लोगों को कि भाई न्यूज़ के बेसिस पर कंपनी को डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते ना, जो न्यूज़ था उसका पीछे लॉजिक तो होना चाहिए, रीजन तो होना चाहिए। तो इस तरह सेबी ने, सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि आप सेबी को बोला कि इस तरह के जो न्यूज़ है आप लेकर मत आया कीजिए, न्यूज़ के बेस पर आप स्टॉक को ख़राब कर रहे हैं जिसका कोई बेस नहीं है। तो ये हमारे ये स्टॉक के लिए क्या था, पॉजिटिव सेंटीमेंट है कि कोई देश का सुप्रीम कोर्ट बोल रहा है कि ये स्टॉक अच्छी, मतलब ये कंपनी अच्छी है, तो स्टॉक ने सेंटीमेंट पकड़ा और रिबाउंड कर दिया।
तो सेंटीमेंट का तो यानी कि इम्पैक्ट तो है मार्केट के ऊपर।
बिल्कुल है,
तो सेंटीमेंट से जो इम्पैक्ट आती है, तो क्या जो लोग इमोशनल होते हैं वो लोग ज़्यादा परेशान होते हैं? जो लोग एनालिटिकल हैं उन्हें तो वो अपना एनालिसिस देख रहे हैं, लेकिन लोग क्योंकि इमोशनल होते हैं इसी वजह से सेंटीमेंट्स की वजह से stock market ऊपर नीचे होता है।
सेंटीमेंट भी और एनालिटिक भी, ये दोनों मैटर करता है। हम ऐसा नहीं कह रहे हैं कि मार्केट जो है केवल टेक्निकल के बेस पे चलता है, सेंटिमेंटल का भी इन्वॉल्वमेंट होना जरूरी है, क्योंकि सेंटिमेंटल क्या करता है, वो फंड क्रिएट करता है मार्केट में। मार्केट जो है पैसे पे टोटली डिपेंड है। अब जैसे कि एक छोटा सा एग्जाम्पल दे रहा हूँ, आज से तकरीबन दो हज़ार तेरह की बात है, एक स्टॉक है, मैं अरबिंदो फार्मा की बात कर रहा हूँ। अरबिंदो फार्मा दैट टाइम हम लोगों ने 53 पे बाई किया था, 53 पर, और उस उस स्टॉक को हमने 90 में भी सेल सेल आउट कर दिया। तो सेंटीमेंट जो था उस स्टॉक का ये बढ़ता गया बढ़ता गया, और जब ये स्टॉक 300 पहुंचा तो राकेश झुनझुनवाला सर ने दैट टाइम बाई किया, उन्होंने, हमने 90 पे एग्जिट किया, वो 30 पे थ्री हंड्रेड पर बाई किया। तो उन्होंने क्या किया, वो जब देखा कि सेंटीमेंट कंपनी का बहुत अच्छा हो रहा है तो उन्होंने अपना पैसा डाला, उन्होंने अपना इन्वेस्टमेंट किया। आज कंपनी के वैल्यू बहुत है, कंपनी जो है थ्री थाउजेंड तक पहुंच गई थी। बताती आप फिफ्टी थ्री का स्टॉक नाइन्टी पे एग्जिट किए, थ्री हंड्रेड के स्टॉक थ्री थाउजेंड हो गया। जो बड़े प्लेयर्स हैं वो सेंटीमेंट से अच्छा खासा प्ले करते हैं। आप और हम सोचेंगे कि मार्केट में अब डाउन ट्रेंड आएगा तो अगर वो पैसा और मार्केट में डालेंगे तो स्टॉक और भागेगा।
तो यानी कि सेंटीमेंट तो न्यूज़ और परसेप्शन पे बहुत निर्भर करता है, यानी कि इसका भी एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट है। तो क्या मैनिपुलेशन होती है जो बड़े लोग होते हैं, क्या are they in a position to manipulate the market? Because आप न्यूज़ के ज़रिए, सोशल मीडिया के ज़रिए परसेप्शन से आप इमोशन पैदा करते हैं, इमोशन से मार्केट का सेंटीमेंट हो रहा है और सेंटीमेंट से stock market मैनिपुलेट हो रहा है। तो ऐसा कोई लोग कर सकते हैं कि गलत न्यूज़ या कुछ ऐसी चीज़, र्यूमर या ऐसी कुछ चीज़ें सर्कुलेट की जाए जिससे कि एक जैसा वो सेंटीमेंट चाहते हैं वैसा परसेप्शन बने, वैसा सेंटीमेंट है, ऐसा होता है?
एग्जैक्टली ऐसा होता है। सेंटीमेंट क्रिएट कराकर किसी भी स्टॉक को ख़राब किया जा सकता है। जैसा जैसे अडानी की बात करो तो सेंटीमेंट ही तो क्रिएट कराया गया। और बहुत सारे अब तो खैर अब थोड़ा मुश्किल होता जा रहा है day by day, SEBI SEBI जो है इसके लिए स्टिक से स्टिक एक्शन ले रही है, बट सेंटीमेंट जो है बड़े प्लेयर्स करते हैं।
किस हद तक ये लीगल है और किस हद तक ये इलीगल है? मतलब सर ये तो
सर ये तो काफ़ी, ये तो पूरी तरह से इलीगल है। सेंटीमेंट से दे देकर, हाँ बड़े प्लेयर्स जो हैं पैसा डालेंगे तो उसके लिए कोई भी ग्रीवेंस नहीं है।
तो एक तो बड़े प्लेयर ने डाल दिया तो वो तो वैसे ही सेंटीमेंट कंट्रोल हो गया, परसेप्शन तो बन ही गया, मगर वो इलीगल नहीं है, वो कैसे आप रोक सकते हैं वो तो?
बिल्कुल सर, इलीगल नहीं, हाँ उसको रोका नहीं जा सकता। किसी बड़े प्लेयर से म्यूचुअल फंड हो गया या एल आई सी हो गई, जो बड़ी बड़ी कंपनियां फंड डालती हैं तो उनको रोका नहीं जा सकता, वो डाल सकते हैं फंड, वो वो सेंटीमेंट को चेंज कर सकते हैं।
सो, ये जो कई लोग इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन का एटीट्यूड होता है कि इमीडिएट रिजल्ट चाहिए मुझे, सो, उसके साथ कैसे डील किया जाए और वो कितना इम्पैक्ट करता है कि बहुत सारे लोग जो इसमें लॉसेस खाते हैं, उसका क्या रोल है?
सर मार्केट में क्या लगता है सबको कि इंस्टेंट मनी बना बना सकते हैं हम लोग, खासकर से जो हमारे यंगस्टर हैं। इसमें लर्निंग, लैक ऑफ लर्निंग होती है, लेकिन क्या करते हैं कि मैं इतना पैसा डालूंगा आज मेरा डबल हो जाएगा। इस हद तक चले जाता है कि वो वन मिनट के चार्ट पर भी स्कैल्पिंग कर लेते हैं। लेकिन ट्रेडिंग में ऐसे नहीं होता, ऐसे मनी नहीं बनाई जाती। इसमें टाइम फ्रेम का खेल होता है, जितने छोटे टाइम फ्रेम पे जाएंगे उतने आपकी लॉस की प्रोबेबिलिटी बढ़ेगी। एक पेशेंस के साथ एक प्रॉपर ट्रेड सेटअप होता है, हमारा टाइम फ्रेम होता है कि जितने टाइम फ्रेम को आप बड़ा करेंगे उतना ही आपका जो रेशियोज़ हैं प्रॉफिट के वो इंक्रीज़ होंगे।
तो एक पेशेंस डेवलप करने की ज़रूरत है, इसके लिए क्या लर्निंग लेनी चाहिए?
हाँ जी सर। सर लर्निंग, हाँ बिल्कुल सीखना चाहिए इसमें। जैसे कि हम लोग वेव के ट्रेडर हैं तो वेव हमारे अंदर एक ठहराव लाती है। वेव में इतनी पोटेंशियल है कि वो बॉटम पे आपको बाई कराएगी, आपके टारगेट्स आएंगे, लेकिन आपको छोटे मोटे जो मूवमेंट आएंगे ना उसमें ना तो एग्जिट करना है ना अपना प्रॉफिट बुक करना है। बॉटम पे बाई करना है और टॉप पे सेल करना है, ये वेव की पावर है।
आप लोग काफ़ी बात करते हैं कि सीख करके करने वाला काम है, तो एक राइट मेंटर कैसे चूज़ किया जाए, how to choose a right mentor जिसकी देखरेख में लोग ये सीख सकें और हैंड होल्डिंग करते हुए आगे बढ़ सकें।
देखिए सर, stock market में मेंटर की बात करें तो सिखाने के लिए बहुत लोग हैं और सीखने वाले भी बहुत लोग हैं। मेंटर वो है जो आपका हाथ पकड़ के मार्केट में बैठे हैं या मार्केट में आपके साथ चले, वो राइट मेंटर है। मेंटर अगर आप जब तक आपका लाइव मार्केट में आपका हाथ नहीं पकड़ेगा, आपको गाइड नहीं करेगा, तो इज़ नॉट राइट मेंटर.
और हम लोग क्या करते हैं अपने स्टूडेंट के साथ, हम मैं उनके साथ डेली बैठता हूँ, लाइव मार्केट में बैठता हूँ कि आपके क्या पोजीशन चल रही है, क्या ट्रेड चल रही है, उसमें क्या आपका बाई है, क्या सेल है, क्या स्टॉप लॉस है, सब प्रॉपर तरीके से उनको समझाता हूँ। इससे क्या होता है कि हमारे स्टूडेंट को एक कॉन्फिडेंस मिलता है कि मेरा टीचर मेरे मेरा जो मेंटर मेरे साथ बैठा है, दैट मीन्स वो कहीं ना कहीं वो जो बता रहा होगा सही या गलत जो भी बता रहा होगा, तो हमारे साथ बैठा है, तो इससे हमारे कॉन्फिडेंस बिल्ड बिल्डअप हो गया, तो उस पोजीशन को हम, उस ट्रेड को हम काफ़ी लंबे टाइम तक होल्ड कर सकते हैं। तो स्टूडेंट हमारी करते हैं, इसी को फॉलो करते हैं।
तो आई थिंक एक अकाउंटेबिलिटी, हैंड होल्डिंग ये ज़रूरी है एक राइट मेंटर के अंदर होना।
अकाउंटेबिलिटी, एग्जैक्टली
और plus what I believe is कि you should practice what you preach. तो जो भी एक राइट मेंटर है उसका खुद का भी एक बैकग्राउंड होना ज़रूरी है मेरे ख्याल से।
एग्जैक्टली
सो आजकल कई लोग, मैं यूट्यूब पे भी देखता हूँ कि बहुत से लोग ये कहते हैं कि लोग ट्रेडिंग सिखा रहे हैं लेकिन खुद लगातार लॉस में हैं और सिर्फ कोर्स बेच के ही अपना घर चला रहे हैं, लेकिन फिर भी सिखा रहे हैं।
बहुत लोग हैं, हाँ बहुत लोग हैं,
तो ऐसे लोगों के लिए क्या वो चीज़ों का ख्याल रख सकते हैं, बिकॉज दैट इज़ इम्पोर्टेंट. अगर व्यक्ति खुद ही लॉसेज में चल रहा है और वो किसी को गाइड करके ही बस पैसा कमा रहा है तो I don't think that is right mentorship.
बिल्कुल बिल्कुल।
सर इसके लिए आ, मैं कहना चाहूँगी कि वो हमारी जो अकेडमी है ना, चार्ट किंग के लिए ट्रेडिंग अकेडमी, हम लोग लाइव मार्केट में ट्रेड कराते हैं और जो ट्रेड हम लेते हैं वही अपने स्टूडेंट को कराते हैं। तो जो एक्यूरेसी हमारी रहती है, प्रॉफिटेबल हम रहते हैं, वही हमारे स्टूडेंट रहता है।
हम अपने स्टूडेंट के साथ जो भी मैं जो भी ट्रेड करता हूँ उनको दिखाता हूँ कि देखो ये ट्रेड कर रहा हूँ, आप भी ट्रेड करो।
नाइस. तो यानी कि एक ट्रांसपेरेंसी भी बहुत अच्छी है।
और इससे सर डबल फ़ायदा होता है, क्योंकि जो स्टूडेंट क्लास में क्लास में पढ़ते हैं ना, पूरा थियोरेटिकल है, उसको साथ में लाइव मार्केट में अप्लाई करते हैं।
ट्रांसपेरेंसी मतलब हाँ,
वेव का फॉर्मेशन लाइव मार्केट में होते हुए देखना और उस पर ट्रेड लेना, दैट इज़ our teaching.
ये बहुत मिसकंसेप्शन है कि वो Elliott Wave जो है थ्योरी है, थ्योरी है, उसको मैं लाइव मार्केट में दिखाता हूँ मैं कि देखो इसके बेसिस में ये ट्रेड कर रहा हूँ तो आप भी ट्रेड कर सकते हो इस पर।
So how to manage position size and risk,
पोजीशन साइज की हम बात करें तो पोजीशन हमारे पास एक बर्डन की तरह होता है। अगर हम लंबे दूरी चल चलनी है stock market में तो हम हमेशा लाइट ट्रेड करके चलेंगे, तभी हम टारगेट तक पहुंच सकते हैं। तो जब भी कोई कोई भी जैकपॉट के नाम से तो कोई stock market में कुछ होता नहीं है, तो आप पोजीशन उसी हिसाब से बनाओ कि आप उसका जो लॉस होने वाला है आप उसको बियर कर सको, रिस्क फ्री कर देगा।
तो वो थोड़ा रिस्क फ्री कर देगा।
अगर आप छोटा क्वांटिटी में अगर स्टॉक लेंगे, छोटे क्वांटिटी में, तो अगर कल को लॉस वगैरह होगा तो माइंड सेट माइंड सेट भी रीड करेगा कि चलो कोई बात नहीं, मैं इसको होल्ड कर सकता हूँ। लेकिन ह्यूज पोजीशन रहेगा तो आप उसको होल्ड नहीं कर पाओगे, आप पैनिक में आ जाओगे, आप सोचोगे कि फटाफट इसको एग्जिट करें, और जैसे आप एग्जिट करोगे मार्केट रिवर्स कर जाती है।
जो बिगिनर्स हैं, जो नए नए आ रहे हैं, उनके लिए आप क्या टिप्स देना पसंद करेंगे आप दोनों अगर कुछ बता सकें?
हाँ, मैं यही कहना चाहूँगी कि मार्केट एक ऐसी जगह नहीं है जहाँ पे रातों रात पैसा कमे। ये प्रॉपर सिस्टमेटिक तरीके से है, आप इसके रूल्स गाइडलाइंस को फॉलो करें तो ये ज़रूर आपको लॉन्ग टर्म में इन्वेस्ट देगी। साथ में इसमें ज़्यादा से ज़्यादा अपनी स्टडी और अपने चार्ट पर बिलीव करें फोकस पे लर्निंग करें और अपने रिस्क और फियर को कंट्रोल करने के लिए लाइट साइज करें पोजीशन का।
मैं तो यही बोलूँगा, देखो मेरे भाई, मार्केट में से पैसा बनाना आसान है और उस आसान को करने के लिए आपको अपनी लर्निंग पर सबसे ज़्यादा फोकस करना है। जितना ज़्यादा ज़्यादा सीखोगे, आपको अपनी गलतियों को, आपकी जो गलतियाँ वो दिखाई देंगी, आप अपनी गलतियों से सीखोगे तो एक अच्छा ट्रेडर बन जाओगे। लंबा चलना है तो लाइट ट्रेड करके चलो और सीखते हुए चलो।
किस प्रकार के लोग ट्रेडिंग कर सकते हैं? क्या कोई इसमें कोई एज लिमिट है? किस टाइप के लोगों को आना चाहिए? क्या कोई पर्टिकुलर एजुकेटेड लोग ही आ सकते हैं या anybody can trade?
Stock market में तो खैर कोई भी आ सकता है। जैसे कि मैं किसी मेरे एग्जांपल दे रहा हूँ, कोविड के टाइम पर मैंने एक लड़की को पढ़ाया था और वो लड़की क्लास नाइन्थ में थी और, और ये वो इनफैक्ट अपने प्रिंसिपल को भी ट्रेड देती है, कराती है कि हमारे प्रिंसिपल भी ट्रेड करते हैं मेरे साथ ही। तो एज लिमिट तो कुछ भी हो सकती है, मतलब कोई भी एज लिमिट नहीं है। और हमारे पास ऐसे भी स्टूडेंट तो जो सेवेंटी प्लस हैं, तो stock market में कोई एजुकेशन की नीड नहीं है। हाँ, थोड़ा बहुत पढ़ा लिखा होना चाहिए और एज लिमिट तो बिल्कुल भी नहीं है, कोई कभी भी सीख सकता है।
और जो सब सेवेंटी प्लस वाले स्टूडेंट हैं वो इतने ज़्यादा एक्साइटेड हैं वेव की स्टडी को लेके, कहते हैं सर मुझे ना अपने डीएनए में छोड़ के जानी है ये स्टडी, ताकि मैं अपने आने वाली जनरेशन को भी दे के जाऊँ।
तो अगर कोई किताब के ज़रिए, आपका यूट्यूब चैनल तो है ही जिस पे लोग काफ़ी पढ़ाई कर सकते हैं, इसके बारे में समझ सकते हैं, चार्ट किंग नाम से आपने बताया,
हाँ, chart king Elliott trading academy.
ये ट्रेडिंग एकेडमी है जहाँ आप रेगुलरली क्लास
हाँ जी, डेली लाइव आता हूँ मैं सेवन पी एम।
डेली लाइव आकर के आप सिखा रहे हैं। और क्या किताबें पढ़ी जा सकती हैं अगर इस डायरेक्शन में लोगों को आगे बढ़ना हो तो?
वैसे Elliott Wave के लिए ऐसे रिलेटेड तो मैंने बुक बहुत सारी वीडियो बना रखी हैं, बुक्स भी मैंने रिकमेंड कर रखे हैं, लेकिन कोई अगर Elliott Wave से Elliott Wave को स्टार्ट करना चाहता है तो एक बुक है the principle of Elliott Wave, Forrest and Preacher उसके राइटर हैं। तो ये बुक जो है बेस है, मतलब आप Elliott Wave के बारे में जान सकते हो, समझ सकते हो।
So now before we move to the rapid fire, any last lesson that you both want to give to our audience?
All the best everyone, start learning and be keep patience in stock market.
Sir मैं स्टूडेंट के साथ साथ उनके पेरेंट्स को भी कहूँगी कि हमारे यहाँ पे क्या है, पेरेंट्स पढ़ा देते हैं अच्छा, जैसे ही जैसे टीनेज स्टार्ट होती है तो बच्चों पे एक प्रेशर सा होता है कि आपको पढ़ना है, बड़ा होना है, इनकम करनी है, लेकिन फाइनेंशियल एजुकेशन वो नहीं देते। इनफैक्ट मेरा बेटा अभी अभी टीनेज स्टार्ट हुई है तो मैं मुझे देखते हुए उसने इतनी ज़्यादा नॉलेज कर ली इन्वेस्टमेंट की कि अब अपने बर्थडे पे ना वो मुझसे स्टॉक ही मांगता है, स्टॉक मांगता है वो दोनों बेटे।
हाँ, स्टॉक मांगता है।
सर का बेटा तो अभी बहुत छोटा है, वो अभी से ही।
मेरा मेरा बेटा सेवन्थ में ही अभी तो बोलता है पापा कौन सा स्टॉक, वो पापा वो तो ट्रेडिंग कराना स्टार्ट कर दिया मैंने, स्टॉक देना शुरू कर दिया है, स्टॉक लेना शुरू कर दिया। इनफैक्ट अपने ट्यूशन टीचर वाले को बोलता है मैं तो ट्रेडर बनूंगा, मैं तो ट्रेडर बनूंगा।
और साथ में ना हमें फाइनेंशियल एजुकेशन के साथ साथ जो हमने अपने बच्चों के लिए कोई सेविंग्स की हैं, एस आई पी स्टार्ट कर रहे हैं या कोई स्टॉक खरीदा हुआ है या कोई प्रॉपर्टी है, वो भी हम उन्हीं लोगों के लिए कर रहे हैं, तो अपने बच्चों को एटलीस्ट उससे नॉन कराएं। कई बार सडन डेथ हो जाए, जैसे अभी कोविड हो गया था, पता नहीं चल रहा था, जिन बच्चों के लिए हमने सिक्योरिटीज़ ली हैं उन्हें हम बता भी नहीं रहे हैं, तो वो ब्लॉकेज हो गया मनी का, वो उसको टाइम पे यूटिलाइज नहीं कर पाएंगे। तो ये थोड़ा सा नॉलेज बच्चों को दें।
एजुकेशन उनको देना ज़रूरी है।
stock market कंपलसरी कर देना चाहिए स्कूलों में भी, मुझे लगता है, क्योंकि ये ये एक स्किल है सर।
और ये आप ऐसा नहीं कि पैसा बनाया जा सकता है, पैसा कमाया भी जा सकता है। अल्टीमेट स्टूडेंट का चाहे किसी का टारगेट क्या होता है, पैसा ही। तो मुझे नहीं लगता कि इससे बेटर कोई अदर ऑप्शन है, क्योंकि हम मेरे पास मेरी मेरे पास तो हर फील्ड के लोग आते हैं, पायलट से लेकर आईएएस अधिकारी से लेकर, ऐसा कोई डिपार्टमेंट नहीं जिसको मैंने छोड़ा नहीं।
सर मैं भी ये नोटिस करती हूँ, हमारे जो बैचेस होते हैं उसमें स्टूडेंट भी होते हैं, सर्जन भी होते हैं, I S P C S भी होते हैं और एक हाउसवाइफ भी होती है। जब एजुकेशन इन्वेस्टमेंट करना इतना ज़रूरी है तो ये क्यों ना हम स्टार्टिंग फेज़ में ही अपने दे दें। ये कहना कि सिर्फ कमाना है, ये भी पहले से सिखा दें कि उसको मेंटेन कैसे करना है, तो ज़्यादा बेनिफिशियल होगा।
तो बहुत ही अच्छे इंसाइट्स आप लोगों ने दिया। I think काफ़ी एजुकेशन लोगों को मिलेगी और मैं कहूँगा कि और डिटेल में आपको इन्हें सुनना हो तो ज़रूर इनके यूट्यूब चैनल पे आप जाएँ।
Thank you so much sir,
And now we will move to the rapid fire round.
thank you so much sir.
So now we are going to start rapid fire with Manoj and Anju. So number one question Anju और मनोज, आपने कौन से स्टॉक में अभी तक सबसे ज़्यादा प्रॉफिट कमाया है?
ICICI bank में सर,
आपका अभी तक का सबसे बड़ा लॉस किस ट्रेड में हुआ था?
इन्फोसिस में
अगर आपको पाँच साल में अपना इन्वेस्टमेंट डबल से ज़्यादा करना हो तो आप किस स्टॉक में इन्वेस्ट करोगे?
सर। देखिए सबसे फेवरेट जो स्टॉक है टीसीएस है।
अंजू, ट्रेडिंग में स्ट्रेस कम करने के लिए आपकी यूनिक टेक्निक क्या है?
सर तीन मैं बताना चाहूँगी, एक प्रैक्टिस, एक होल्डिंग और एक पेशेंस। जितना आप इसको इंक्रीज़ करेंगे उतना ही आप एक अच्छे ट्रेडर बनेंगे।
अंजू, आपके हिसाब से सक्सेसफुल ट्रेडर का इंपॉर्टेंट माइंडसेट क्या होना चाहिए?
सर होल्डिंग करके जितना वो चलेगा,
हर्षद मेहता स्कैम से आप लोगों ने क्या सीख लिया?
किसी भी ट्रेडर को एथिक्स के साथ चलना चाहिए, कोई इलीगल काम नहीं करना चाहिए।
अंजू, ट्रेडिंग में इमोशनल डिसीजन मेकिंग से कैसे बचें?
जितना लॉस आप बियर कर सकते हैं उसको पहले ही माइंडसेट कर लें, एक्सेप्ट कर लें, ना कि एक पेपर पे लिख दे बस।
बिगिनिंग ट्रेडर्स के लिए आपकी तीन टिप्स क्या होंगी?
मेडिटेशंस, प्रैक्टिस और ख़ुद की स्टडी पे विश्वास करना।
मनोज, अगर आपको एक सुपर पावर मिल जाए ट्रेडिंग स्किल में तो क्या होगी?
सर हम तो सारा मैं ये कोशिश करूँगा कि उसे मुझे पता चल जाए कि ये स्टॉक्स में इतना होने वाला है तो मैं अपना सेवेंटी परसेंट पैसा जो है उसी स्टॉक में लगा दूंगा मैं।
<laughs> आपका ऑल टाइम फेवरेट स्टॉक कौन सा है?
मेरा all time favourite stock Kotak bank.
अगर एक दिन के लिए आपको ऑप्शन मिले किसी फेमस इन्वेस्टर के रूप में रहने का तो कौन होंगे?
मेरे आइडियल राकेश झुनझुनवाला है सर, क्योंकि वो पेशेंस के साथ होल्ड करने सिखा के गए हैं।
जी सर।
राकेश झुनझुनवाला की ट्रेडिंग स्टाइल में सबसे ज़्यादा आपको क्या प्रभावित करता है?
सर ट्रेडिंग को ना वो इन्वेस्टमेंट के हिसाब से देखते थे और होल्ड करते थे।
टेलीग्राम पे दिए जाने वाली टिप्स पे भरोसा रखना चाहिए?
हाँ बिल्कुल रखना चाहिए, क्योंकि आप उसी टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते करो जहाँ पर आपको सीखने के लिए, और वो जो एक्सपर्ट आपको बता रहा है रीजन क्या दे रहा है, क्या लॉजिक दे रहा है और सिखा रहा है, आप उस टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हो। बाकी जैसा जहाँ टिप्स मिल रहा है, जहाँ अननेसेसरी मार्केट से रिलेटेड कुछ पोस्ट मिले, आप उसको छोड़ सकते हो।
अगर ट्रेडिंग के अलावा और कोई प्रोफेशन चूज़ करना होता तो आप किस प्रोफेशन में होते?
मैं डॉक्टर बनना चाहता।
Sir I will be a teacher.